Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही चटपटा और स्वादिष्ट नाश्ता, जिसका नाम है मसाला पाव पकौड़ा। इस पकौड़ा को बनाने के लिए मैं आपको एक अलग तरीके का स्पेशल मसाला बनाना बताने वाली हूँ, जो कि इस पकौड़े का स्वाद दो गुना बढ़ा देता है। तो चलिए इसे बनाना हम लोग शुरू करते हैं। आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट पकौड़ा बन करके तैयार होता है। इस पकौड़ा को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है छोटे वाले लादी पाव। इस छोटे लादी पाव से जो है ना बहुत ही बढ़िया पकौड़े बनेंगे। अगर आपको नहीं मिल पाते हैं छोटे लादी पाव तो कोई बात नहीं, आप जो है बड़े पाव का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन छोटे वाले से ना पकौड़े ज़्यादा अच्छे बनते हैं। तो सबसे पहले हम पाव को कट कर लेते हैं। तो इस तरीके से बीच से कट करिए और ध्यान रखिएगा किनारे में जो है ना जुड़ा हुआ होना चाहिए। इसे साइड में रख देते हैं और हम यहाँ पर बेसन का घोल तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने एक कप बेसन लिया है और इसमें हम ऐड कर देते हैं आधा चम्मच नमक। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, जिससे कि बेसन का कलर जो है ना येलो कलर का आएगा। और साथ में यहाँ पर पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्स करते हैं। तो पानी हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा यूज़ करेंगे और मिक्स करेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े। और जैसे ही आप देखो इस तरीके से बेसन का घोल आपका गाढ़ा गाढ़ा तैयार हो चुका है। इसमें हम ऐड कर देते हैं थोड़ा सा मीठा सोडा यानी बेकिंग पाउडर, जिससे कि बेसन हमारा फूलेगा। और साथ में मैंने लिया है एक चम्मच यहाँ पर रिफाइंड ऑयल। तो रिफाइंड ऑयल आप यहाँ पर गर्म यूज़ करिएगा। सभी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं और आप लोगों को मैं दिखा देती हूँ कि बेसन हमें कितना गाढ़ा चाहिए। तो चम्मच से आप उठाओ तो इस तरीके से आपको बेसन दिखाई देना चाहिए। चम्मच के पीछे जो है ना मोटी परत जम जानी चाहिए, ऐसा बेसन का घोल आपको तैयार करना है। उसके बाद हम मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए एक पैन गरम होने के लिए रखा है मैंने और इसमें हम ऐड कर देते हैं थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। ऑयल को पूरे पैन में फैला देंगे। गैस का फ्लेम लो रखा है मैंने और यहाँ पे लिया है मूंगफली का दाना थोड़ा सा। साथ में ले लेते हैं हम इसमें लहसुन की कलियाँ, तो छः सात कली मैं यहाँ पर लहसुन की ले रही हूँ। मिक्स करेंगे और एक से डेढ़ मिनट तक इसे हम रोस्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नारियल सूखा वाला, तो इसे मैंने चॉप करके बड़े बड़े टुकड़े में यूज़ किया है। और साथ में मैंने यहाँ पर दस बारह लाल मिर्ची लिया है और इसे तोड़ करके ना इसका बीज पहले मैंने निकाल लिया है, फिर यूज़ करेंगे, क्योंकि बीज अगर आप यूज़ करोगे तो आपका जो मसाला है काफ़ी स्पाइसी हो जाएगा। दो तीन मिनट तक फिर से मिक्स करते हुए रोस्ट किया है मैंने। जैसे ही हल्का सा कलर चेंज होने लगेगा, फ्लेम ऑफ करके इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रखेंगे और फिर एक ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। उसके बाद मैंने लिया है एक चम्मच सौंफ और साथ में एक चम्मच कस्तूरी मेथी। इसी के साथ यहाँ पर हम आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे।
इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर इसे मोटा मोटा ग्राइंड करके तैयार करना है। ये देखिए, इसी तरीके से आपको भी रेडी कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिया है चीज़। तो चीज़ बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर घर पे अवेलेबल है और आप पसंद करते हो तो यूज़ करिए। चीज़ ऐड करने से जो है ना इस नाश्ते का स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चीज़ को मैंने छोटे छोटे पीसेस में इस तरीके से चॉप करके लिया हुआ है। उसके बाद हम एक पाव ले लेते हैं और जो हमने मसाला तैयार किया है ना, आधा चम्मच मसाला पाव के अंदर डाल देते हैं। साथ में एक टुकड़ा आप चीज़ ले लीजिए, इसे भी बीच में रख करके हल्का सा प्रेस कर देंगे तो ये पूरा कवर हो जाता है। तो इस तरीके से सारा हम पहले बना लेते हैं और उसके बाद हम ले लेते हैं बेसन वाला घोल। बेसन के घोल में हम डिप करेंगे और ऑयल गर्म होने के लिए पहले से रख दीजिए। ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए। पाव को डिप करिए और बस इसे ऑयल में फ्राई करने के लिए डाल दीजिए। फ्राई करते समय गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा और ऑयल आपका अच्छे से गर्म होना चाहिए। कलछी से अलट पलट करते हुए छः सात मिनट में आपका ये जो है पकौड़ा फ्राई हो जाता है। इसे फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। जैसे ही आप देखो कि इसका कलर डार्क हो चुका है तो इसे हमें ऑयल से बाहर निकाल लेना है। बाकी जो बचा हुआ है उसे भी हम इसी तरीके से फ्राई करेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। अगर आप इस पकौड़े को हरी चटनी के साथ सर्व करते हो तो बहुत ही ज़्यादा ये स्वादिष्ट लगेगा खाने में, या फिर आप चाहें तो चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को पकौड़ा बनाने का तरीका पसंद ज़रूर आया होगा। अगर आप मेरे इस तरीके से पकौड़ा बना करके सर्व करेंगे ना, सभी को बहुत पसंद आएगा। इसका जो स्वाद है एकदम हट करके एकदम अलग है। एक बार खा लेंगे ना तो आप इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे, इतना ज़्यादा ये टेस्टी है। एक पकौड़ा मैं आप लोगों को यहाँ पर ओपन करके दिखा रही हूँ, आप देख सकते हो अंदर चीज़ जो हमने ऐड किया है बहुत ही अच्छे से पिघल चुकी है और ये पकौड़ा जो है ना चीज़ की वजह से दो गुना स्वाद इसका बढ़ जाता है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कैसी लगी रेसिपी comment करके comment बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी में। Bye guys.